नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अभीप्सा की पूरी टीम की तरफ से। मेरा नाम है Abhinav toshanshu Pandey और आज हमारी चर्चा का विषय क्या है ये जानने से पहले हम थोड़ा रिवाइज करते हैं कि पिछली कक्षा में हम लोगों ने क्या देखा था। पिछली कक्षा में हम लोगों ने सीखा था कि प्रकाश का अपवर्तन क्या होता है। हमें पता है कि जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रकाश मूव करता है, गमन करता है, ऐसी स्थिति में वह अपने पूर्व निर्धारित रास्ते से भटक जाता है और इस घटना को प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। फिर हम लोगों ने प्रकाश के अपवर्तनांक के बारे में जाना और इसका एक एप्लीकेशन, इसका एक अनुप्रयोग देखा कि किस प्रकार से वास्तविक गहराई और आभासी गहराई के लिए हमारे पास में एक गणितीय सूत्र है। ठीक है, अब इस चीज़ को जानने के बाद में अगली चीज़ जो आज हम डिस्कस कर सकते हैं वो क्या है, आइए देखते हैं। आज की हमारी चर्चा का विषय है कि प्रिज्म क्या होता है और फिर जो है गोलीय lens से अपवर्तन के नियमों के बारे में बात करेंगे। तो अब धीरे-धीरे जो है हम क्या बोल, हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोगों ने जिस प्रकार से साधारण दर्पण या समतल दर्पण देखा और समतल दर्पण के बाद में हम लोगों ने गोलीय दर्पण के बारे में सीखा था, उसी प्रकार से साधारण कांच के टुकड़े से हम लोगों ने अपवर्तन देख लिया और अब हम बढ़ रहे हैं गोलीय दर्पण की ओर, गोलीय lens की ओर। तो आइए शुरुआत करते हैं, पेन कॉपी निकाल लीजिए, बिल्कुल तैयार हो जाइए और चलते हैं हमारे आज के डिस्कशन में। तो हमारा आज का डिस्कशन कैसे है, आगे बढ़ता है, यहाँ देखिए। अब हमको क्या पता है, पहले माध्यम के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। फिर इस प्रिज्म के बारे में तो हमें विशेष चर्चाएँ करनी ही हैं। तो माध्यम के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर वायु है या हवा है और ये जो है एक विरल माध्यम है। कैसा माध्यम है? विरल माध्यम है। और विरल माध्यम में प्रकाश की चाल अधिक होती है। इसकी तुलना में यहाँ पर हमारे पास में है कांच, और कांच जो है एक सघन माध्यम है। अब ये दोनों चीज़ें जो है हमें पता चल गई, तो अब हम जो है प्रकाश का अपवर्तन बड़ी आसानी से समझ पाएँगे। आइए देखते हैं, प्रकाश की ये रेखा सीधे यहाँ पर आ रही है और अगर हम इसे थोड़ा सा आगे बढ़ाकर देखें तो इसे प्रकाश में जो है मतलब इसे माध्यम की अनुपस्थिति में ऐसे सीधे निकल जाना चाहिए था, लेकिन वायु से कांच में गमन करते समय, मतलब विरल माध्यम से सघन माध्यम में गमन करते समय प्रकाश की किरण हमारे ये क्या है, ये है अभिलंब, और अभिलंब की ओर झुक जाती है, इसलिए प्रकाश की किरण ऐसे झुक गई। अब ये प्रकाश की किरण जो है यहाँ सीधी रेखा में तब तक चलती रहेगी जब तक माध्यम ना बदल जाए। माध्यम के बदलते ही हम क्या देखेंगे कि फिर से हम लोगों ने यहाँ पर एक अभिलंब बनाया और प्रकाश की ये किरण जो है ऐसे तो हाँ, माध्यम की अनुपस्थिति में क्या होता कि ये सीधे-सीधे इसी रास्ते में चली जाती, लेकिन क्योंकि माध्यम में अंतर है इसलिए जब कांच, प्रकाश की किरण कांच से वायु मतलब सघन माध्यम से विरल माध्यम की ओर जाएगी तब क्या होगा, तब ये जो है अभिलंब से दूर हट जाएगी। पहले अभिलंब की ओर झुकी थी, अब ये अभिलंब से दूर हो जाएगी। तो ये प्रकाश की किरण यहाँ से दूर होकर इधर आ गई और इस प्रकार हम देखते हैं कि ये एक lens है और इस प्रकार की स्थिति में, इस प्रकार के शेप में प्रकाश की किरण हमेशा, अब देखेंगे यहाँ पर lens के कुछ भाग होते हैं। ये lens का कोण होता है, इसको lens कोण कहते हैं और ये lens का आधार है। ये जब भी प्रकाश की किरण जो है lens कोण के विपरीत दिशा में बेंड होती है, ये चीज़ हम लोगों ने समझा। अब इसका अनुप्रयोग करके हम लेंसों को समझेंगे। आइए देखते हैं, यहाँ पर जो है आप क्या देख रहे हो, देखिए यहाँ पर एक lens आपको यहाँ नज़र आ रहा है, दूसरा lens जो है आधा कटा हुआ आपको यहाँ नज़र आ रहा है, तीसरा lens इस बार उल्टा हो गया है और यहाँ नज़र आ रहा है और इसी प्रकार से। तो अगर हम एक अगर हम एक lens की मतलब की आकृति की कल्पना करें तो उसके अंदर हम अपनी कल्पना से बहुत सारे प्रिज्मों को विजुअलाइज कर सकते हैं। और ये प्रिज्म हर बार क्या करते हैं, प्रिज्म हर बार आपतित किरण को अपने आधार की ओर मोड़ देते हैं। यही चीज़ हम लोगों ने क्या देखा कि प्रिज्म हमेशा किरण को अपने आधार की ओर झुका देते हैं। तो यहाँ पर भी जो है सीधी सीधी आती हुई ये किरण जो है ये आधार की ओर झुक के ऐसे घूम गई। इसी प्रकार से ये कम झुकी लेकिन फिर भी आधार की ओर झुकी। यहाँ ये सीधी रेखा जो है सीधे सीधे निकल गई क्योंकि 90 अंश पर आपतित थी। और यहाँ देखेंगे तो ये जो रेखा है वह भी आधार के ऊपर झुक के ऊपर चली गई और ये सारी घटना आपको नजर आई। इस प्रकार से अब हम क्या देख रहे हैं कि ये जो lens है ये अपने ऊपर आपतित सारी समतल किरणों को इकट्ठा करने का प्रयास कर रहा है और इस प्रकार के lens को हम क्या बोलेंगे, अपसारी lens. ठीक है, तो ये क्या हो गया, अपसारी lens हो गया। ठीक है, अपसारी का मतलब क्या होता है, अपसारी का मतलब होता है इकट्ठा करना। तो अपसारी lens हमको नजर आ गया। अब अगली बात क्या देखेंगे, तो अगली बात इसका उल्टा इस प्रकार का lens देख लीजिए। और ये वाला lens में भी आपको जो है बहुत सारे प्रिज्म का जो है शेप और यह स्ट्रक्चर नजर आ रहा है। अच्छा, अब क्या हो रहा है, क्योंकि ये उल्टा लगा हुआ है इसलिए इसका आधार ऊपर है और ये उधर झुक रहा है। इसी प्रकार से इसका आधार नीचे है और ये इधर झुक रहा है। यहाँ पर भी आप लेंसों को देख सकते हैं, मतलब प्रिज्मों को देख सकते हैं। तो प्रिज्म जो है आपतित किरण को अपने आधार की ओर झुका रही है। अब ये एक इस प्रकार का lens है जो अपने मतलब समांतर आपतित किरणों को फैलाने का काम कर रही है। तो ये जो है अपसारी का जो है बिल्कुल उल्टा, ये अभिसारी lens है। अभिसारी का मतलब क्या होता है, अभिसारी lens जो है जो प्रकाश की किरणों को फैला दे। तो ये वाले को हम जो है उत्तल lens बोलते हैं और वो वाले को अवतल बोलते हैं। अब जब हम लोगों ने लेंसों के काम करने का तरीका देख लिया तो अब हम जो है क्योंकि गणना करना चाहते हैं इसलिए उनके अलग-अलग हिस्सों पर ध्यान देंगे और उसके नियमों को समझने का प्रयास करेंगे। आइए देखते हैं। सबसे पहले आप कल्पना कीजिए कि ये एक कांच का गोला है।
और इसमें से हम लोगों ने इस टुकड़े को इस प्रकार से काटा है कि वो उसकी दूसरी सतह इस कांच के गोले से मिलती जुलती है। तो इस प्रकार हम देखेंगे कि हमारा एक lens है जो कैसा है, आ, उत्तल lens है। तो ये उत्तल lens जो है असल में दो अलग-अलग कांच के गोलों का हिस्सा है। इस कांच के गोले का केंद्र यदि सी वन रख दिया जाए और इस कांच के गोले का नाम, केंद्र का नाम सी टू रख दिया जाए, तो ये दोनों के दोनों इस lens के हिस्से हैं। इसके पास में दो केंद्र हैं। इन केंद्रों को हम वक्रता केंद्र कहेंगे। फिर हम क्या देखते हैं कि यदि इनके कोनों को मिलाने वाली एक सीधी रेखा बना दी जाए तो ये सीधी रेखा दोनों वक्रता केंद्रों को जोड़ने वाली रेखा से मिलती है। तो पहले इस रेखा का नाम रख देते हैं, इसका नाम हो जाएगा मुख्य अक्ष। मुख्य अक्ष। अब आपसे कोई पूछे मुख्य अक्ष क्या होता है तो क्या बोलेंगे आप? मुख्य अक्ष। मुख्य अक्ष क्या होता है? किसी lens के दोनों वक्रता केंद्रों को मिलाने वाली जो रेखा है उसको हम मुख्य अक्ष कहते हैं। मुख्य अक्ष से अब यहाँ पर इस lens का जो है अपना ज्यामितीय केंद्र भी होगा, तो lens के अपना ज्यामितीय केंद्र मुख्य अक्ष को जहां पर काटता है उस बिंदु को हम प्रकाश बिंदु या फिर ऑप्टिकल सेंटर कह सकते हैं, ओ कह सकते हैं। अब प्रकाश बिंदु से जो है सी के मध्य बिंदु को हम यहाँ पर एफ वन रखेंगे और इसी प्रकार से प्रकाश बिंदु के और दूसरे सी टू के मध्य बिंदु को एफ टू बोलेंगे। इस प्रकार से जो है हम लोगों ने lens के बहुत सारे हिस्सों के बारे में बात की। अब आपसे पूछा जाएगा कि भाई आप वस्तु कहाँ कहाँ रख सकते हैं। जैसा कि हम लोगों ने दर्पण के बारे में बात की, तो आप वस्तु कहाँ कहाँ रख सकते हैं। तो सबसे पहली बात है कि वस्तु अनंत पर हो सकती है। फिर दूसरा है कि वस्तु जो है वो सी वन से परे हो सकती है, ठीक है, सी वन से परे हो सकती है। फिर तीसरा है सी वन पर हो सकती है। चौथी स्थिति है कि वस्तु सी वन और एफ वन के बीच हो सकती है, ठीक है। और फिर जो है पांचवी स्थिति है कि वस्तु एफ वन पर हो सकती है और छठवीं स्थिति है कि वस्तु एफ वन और प्रकाश बिंदु ओ के बीच में हो सकती है। अब आपका प्रश्न होगा कि हम दर्पण के अंदर नहीं घुस पा रहे थे, इसलिए जो है वो समस्या थी। क्या हम वस्तु को ओ, ओ और एफ टू के बीच में रख सकते हैं? मैं, हाँ भाई इसका उत्तर होगा बिल्कुल रख सकते हैं। लेकिन अब आप इस lens को ऐसे घुमा दीजिए और जिसे आप सी टू बोल रहे थे उसे आप सी वन मान लीजिए। तो इस प्रकार से जो है इतने सारे संभावित जो है स्थितियां हैं जहां पर हम वस्तु को देख सकते हैं।
अब अगला प्रश्न है कि वस्तुओं के प्रतिबिंब भी बनेंगे और इन प्रतिबिंबों में जो है और क्या-क्या स्थितियां आ सकती हैं। तो अब जो है ये छह की छह स्थितियां जो है वस्तु की स्थितियां हो सकती हैं इन सारी संभावित जगहों पर, जैसे अनंत पर, और यहाँ पर सी वन के परे, तो यहाँ पर इसका जो प्रतिबिंब बनेगा वो सी टू के परे बनेगा। भाई पहला क्या हो गया, प्रतिबिंब, प्रतिबिंब, और प्रतिबिंब के लिए जो है संभावित स्थितियां क्या है, पहला अनंत पर, दूसरा सी टू के परे, तीसरा, तीसरा है सी वन नहीं सी टू पर, चौथा है सी टू एवं एफ टू के बीच, और उसके बाद में जो है और क्या स्थिति आती है, पांचवा एफ टू पर बन सकता है और छठवां बन सकता है एफ, एफ वन तथा एफ टू तथा ओ के बीच। लेकिन सातवीं स्थिति ये है कि ये जो है ये lens के आगे, मतलब इसी तरफ जो है अगर हमारी वस्तु रखी हुई हो और प्रतिबिंब भी इधर ही बन रहा हो, ये भी स्थिति हम देखेंगे। तो इस प्रकार से वस्तु और प्रतिबिंब के बारे में हम लोगों ने बात कर ली। इसके अलावा हमें क्या जानना चाहिए, इसके अलावा हमें जानना चाहिए कि प्रकृति कैसी है, हम जान चुके हैं। दूसरा कि उसकी आवर्धन क्षमता या उसका आवर्धन कैसा है, ये भी हम लोगों ने देख लिया है। और इसके बाद में इसके झुकाव के बारे में हम बात करते हैं जब भी हमें इस प्रकार के प्रश्न आते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने सीखी। आगे बढ़िए और आगे देखते हैं। इसी प्रकार से एक व्यवस्था हमें अवतल lens में भी मिलती है। यहाँ पर भी हमें प्रकाश बिंदु ओ, यहाँ सी वन, यहाँ एफ वन, यहाँ, यहाँ एफ टू और यहाँ सी टू मिलेगा और इसके लिए भी हम प्रतिबिंबों की चर्चा करेंगे। अब आएंगे हम नियमों के तौर। तो नियम कैसे हैं और इनका क्या मतलब निकलता है ये देखते हैं। पहला है कि गोलीय lens से आवर्धन, आवर्तन, अपवर्तन के क्या-क्या नियम हैं। पहला, यदि वस्तु अनंत पर रखी हो तो उससे आपतित किरणें एक दूसरे के समांतर आएंगी। ये चीज़ें हम लोगों ने पहले भी देखी हुई हैं। दूसरी चीज़ क्या है, दूसरी चीज़ ये है कि यदि मुख्य अक्ष के समांतर आपतित किरणें हमें दिखाई देती हैं तो अपवर्तन के पश्चात वह फोकस से होकर गुजरेंगी। मतलब इसके लिए जो है ये एफ टू है और यहाँ कहीं पर जो है सी टू होगा, ठीक है। तो यदि मुख्य अक्ष के समांतर प्रकाश किरणें हमें आपतित होती हैं तो वो अपवर्तन के पश्चात एफ टू से होकर गुजरती हैं। इसी प्रकार से यहाँ पर यदि ये अवतल lens है ना, तो अवतल lens के लिए क्या है कि अनंत से आती हुई एक दूसरे के समांतर मुख्य अक्ष के समांतर आपतित किरणें अपवर्तन के प्रकार पश्चात इस प्रकार से फैलती हैं कि उनको पीछे ले जाकर देखा जाए तो वो एफ वन से आती हुई प्रतीत होती हैं।
ठीक है, आगे देखिए, यदि हम फोकस बिंदु से ही प्रकाश का स्रोत बना दें तो क्या होगा? तो फोकस बिंदु से निकलने वाला प्रकाश वो क्या होगा कि अपवर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर, मुख्य अक्ष के समांतर जाएगा। इसी प्रकार से यदि जो है हम लोगों ने प्रकाश की किरणों को यहाँ पर जो है क्या किया, यहाँ पर जो है प्रकाश की किरणों को हम लोगों ने इस प्रकार से रखा कि उनकी दिशा, ये गलत बना है, उनकी दिशा यदि मुख्य अक्ष मतलब फोकस की ओर आती हुई किरणें हमको दिखाई देंगी तो अपवर्तन के पश्चात ये समांतर जाएंगी। ठीक है, आगे की बात है कि यदि प्रकाश केंद्र से कोई भी किरण गुजरती है तो उसका अपवर्तन नहीं होगा, वह अ मतलब वो जो है बिना किसी विचलन के अविचलित रूप से सीधे निकल जाएगी। ठीक है, तो ये हमारा हो गया प्रकाश केंद्र ओ। अब यहाँ पर भी जो है हमको वैसा ही दृश्य दिखाई देता है कि प्रकाश केंद्र से अविचलित किरण निकल जाएगी। तो हम लोगों ने अभी नियम सीखे हैं। नियमों के बाद में जिस प्रकार से रैखिक आरेख जो होता है, चित्र आरेख होता है ना, तो वो हम जो है अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। मिलते हैं हम अगले वीडियो में, और तब तक के लिए धन्यवाद।